हेलो, पिछली वीडियो में हमने Past Special के all options, formulas options, value option, formats option, comments option और वैलिडेशन ऑप्शंस के बारे में जाना। इस वीडियो में हम Past Special के अन्य ऑप्शंस के बारे में जानेंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले ये जितना भी डेटा है इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इसको कॉपी करेंगे, या तो कीबोर्ड से कंट्रोल सी या हम क्लिपबोर्ड ग्रुप के यहाँ पे कॉपी पे क्लिक करेंगे। कॉपी पे क्लिक करने के बाद कहाँ पे इसको कॉपी करना है वहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे इसको कॉपी करना है। इसके बाद Past Special को ओपन करेंगे। तो इसके लिए या तो हम यहाँ पे पेस्ट के मोर बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे Past Special पे जाएंगे। तो Past Special पे जाने के बाद यहाँ पे यह हमारे जितने भी ऑप्शन थे ये ये हमने कर लिए हैं, जैसे all, formulas, values, formats, comments, validation. अब हम ये जो आगे के ऑप्शंस हैं इनको करेंगे। तो इसमें सबसे पहला जो है यहाँ पे All using source theme, यहाँ पे अगर हम क्लिक करेंगे तो ये जितना भी डेटा है, जितनी भी इसमें फॉर्मेटिंग की हुई है, ये सारी की सारी यहाँ पे नीचे कॉपी हो जाएगी। तो ये थीम अगर हमें चाहिए तो हम इस थीम को यहाँ पे कॉपी कर सकते हैं। इसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो, ये जितनी भी ऊपर की थीम थी ये सारी थीम यहाँ पे नीचे कॉपी हो गई है। तो ये देखो, जितना भी यहाँ पे फॉर्मेटिंग वगैरह जो भी है सेम एज it is वो यहाँ पे नीचे कॉपी हो गई है। इसके बाद इसको अंडू करेंगे, कंट्रोल जेड, ये अंडू किया। इसके बाद अगले ऑप्शन को करेंगे। तो अगले ऑप्शन को करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद फिर इसको कॉपी करेंगे, कंट्रोल सी या यहाँ से इसको कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद कहाँ पे इसको पेस्ट करना है, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे पेस्ट पे जाएंगे, मोर बटन पे जाएंगे और Past Special पे क्लिक करेंगे। Past Special पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये जो सेकंड है ऑल एक्सेप्ट borders, ये यहाँ पे क्या होगा कि बिना बॉर्डर के ये नीचे आ जाएगा। यहाँ पे तो ये बॉर्डर में है और ये जब हम यहाँ पे इसको कॉपी करेंगे तो ये बिना बॉर्डर के यहाँ पे आएगा। अब कैसे चेक करना है कि यहाँ पे बॉर्डर लगा है कि नहीं लगा है, तो इसके लिए यहाँ पे पहले इसको कैंसिल करते हैं और यहाँ पे इसका प्रीव्यू देखते हैं। तो इसके लिए कंट्रोल और एफ टू की प्रेस करेंगे।
प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे इसको बॉर्डर लगा हुआ है। तो अब क्या है, ये जितना भी डेटा है ये डेटा हम बिना बॉर्डर के चाहिए हमें, तो हम इसको यहाँ से बैक करेंगे। अब बिना बॉर्डर के ये चाहिए, तो ये करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको फिर से यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, इसको कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद कहाँ पे इसको कॉपी करना है यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे पेस्ट पे जाएंगे, मोर बटन पे, और यहाँ पे Paste Special पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ऑल एक्सेप्ट बॉर्डर यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो है ये बॉर्डर से यहाँ पे बॉर्डर लगा हुआ है पहले के लिए, और ये बिना बॉर्डर के यहाँ पे नीचे आएगा। तो इसको चेक करने के लिए कि यहाँ पे बॉर्डर है कि नहीं है, इसके लिए हम प्रीव्यू देखेंगे। तो इसके लिए shortcut keys control F two press करेंगे। ये प्रेस करने के बाद ये देखो ये जो पहला था ये यहाँ पे बॉर्डर लगा था, और ये जो नीचे कॉपी होके आया ये बिना बॉर्डर के आई है। ये देखो इसमें कोई भी बॉर्डर यहाँ पे नहीं लगा हुआ है। तो इस प्रकार हम यहाँ पे बिना बॉर्डर के यहाँ पे कॉपी कर सकते हैं। इसके बाद इसको अंडू करेंगे, कंट्रोल जेड प्रेस किया, अंडू किया। अंडू करने के बाद अब क्या करेंगे, हम अगले ऑप्शन को करेंगे। तो अगले ऑप्शन को करने के लिए फिर से हम इसको सेलेक्ट करेंगे, इसको कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद कहाँ पे कॉपी करना है यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद कीबोर्ड से कंट्रोल एल्ट बी प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद अगला जो है कॉलम विड्थ। तो कॉलम विड्थ इसका मतलब क्या है, इसको समझने के लिए पहले क्या करते हैं हम यहाँ पे इसको कैंसिल करते हैं। यहाँ से ये जो टोटल है इसकी विड्थ यहाँ से बढ़ाएंगे। ये विड्थ हमने बढ़ा दी इसकी, और इस विड्थ को हम कम करेंगे यहाँ से। तो ये ये जो विड्थ है कॉलम की, ये विड्थ जो है यही कॉपी नीचे हो जाए। तो ये करने के लिए हमने यहाँ पे इसकी विड्थ कम की और इसकी विड्थ ज़्यादा की। अब क्या करेंगे, हम यहाँ पे जाएंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इसको कॉपी करेंगे। यहाँ पे कॉपी किया, सपोज करो यहाँ पे कॉपी करेंगे हम। तो कॉपी करने के लिए यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद हम Paste Special पे जाएंगे। यहाँ पे Paste Special पे क्लिक किया, कॉलम विड्थ यहाँ पे क्लिक करेंगे कॉलम विड्थ पे, और इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो कॉलम विड्थ है यहाँ पे ये टोटल की ये बढ़ी हुई है ये कॉलम विड्थ, और ये जितना भी डेटा है ये डेटा यहाँ पे नहीं आएगा, लेकिन जो कॉलम की विड्थ होगी ये देखो पेपर टू इसकी कॉलम की विड्थ ये है, तो यहाँ पे ये विड्थ यहाँ पे आएगी। तो ये टोटल की है, तो टोटल की विड्थ ये देखो जितनी थी ये ज़्यादा विड्थ हमने यहाँ पे ली थी, तो ये ज़्यादा विड्थ इसकी आ जाएगी।
तो इस प्रकार हम कॉलम की विड्थ को भी यहाँ पे कॉपी कर सकते हैं। इसके बाद इसको अंडू करेंगे। अगला जो ऑप्शन है इसको करने के लिए फिर से हम इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद कहाँ पे कॉपी करना है, यहाँ पे कॉपी करना है। इसके बाद कीबोर्ड से हम Paste Special को ओपन करेंगे, कंट्रोल एल्ट और बी प्रेस करेंगे। ये प्रेस करने के बाद Paste Special यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद अगला ऑप्शन जो है formulas एंड नंबर फॉर्मेट, इसको हम यहाँ पे चेक करेंगे। चेक करने के बाद यहाँ पे जब हम कॉपी करेंगे तो कॉपी करने के बाद क्या होगा, ये जो फार्मूला यहाँ पे लगा हुआ है ये भी कॉपी हो जाएगा और नंबर फॉर्मेट ये भी कॉपी हो जाएंगे। तो यहाँ पे ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो, ये जो जितनी फॉर्मेटिंग थी ये फॉर्मेटिंग नहीं आएगी, लेकिन ये जो फार्मूला यहाँ पे हमने यहाँ पे लगाया हुआ है, ये फार्मूला, ये देखो यहाँ पे ऊपर फार्मूला लगा हुआ है, ये जो फार्मूला जब हम यहाँ पे चेक करेंगे तो ये फार्मूला भी कॉपी हो गया है। यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे क्लिक किया तो ये फार्मूला फार्मूला बार में देखो ये फार्मूला यहाँ पे आ गया। तो इस प्रकार हम यहाँ पे फार्मूला को भी कॉपी कर सकते हैं, लेकिन ये जो बाकी फॉर्मेटिंग है ये यहाँ पे नहीं आएगी। इसके बाद इसको अंडू करेंगे, कंट्रोल जेड अंडू किया। अंडू करने के बाद अगला ऑप्शन करेंगे हम, तो इसको फिर से हम वैसे ही सिलेक्ट करेंगे, कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद कहाँ पे कॉपी करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आगे जो है वो है Paste Special, यहाँ से ओपन करेंगे Paste Special. इसके बाद है values and number format. Values and number format जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने से क्या होगा, ये जो यहाँ पे फार्मूला लगाया हुआ है ये कॉपी नहीं होगा। Values एंड नंबर फॉर्मेट यही कॉपी होंगे, लेकिन ये जो फार्मूला ये कॉपी होके यहाँ पे नहीं आएगा। इसको यहाँ पे इसको यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो, ये जितनी भी फॉर्मेटिंग थी ये फॉर्मेटिंग यहाँ पे नहीं आएगी और ये जो फार्मूला यहाँ पे लगाया हुआ है ये फार्मूला भी यहाँ पे नहीं आएगा। तो ये देखो यहाँ पे वन ज़ीरो नाइन यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे वन ज़ीरो नाइन नंबर आएगा, लेकिन यहाँ पे फार्मूला नहीं आएगा। इसके बाद ये देखो यहाँ पे फिफ्टी फोर, यहाँ पे फिफ्टी फोर आएगा। तो इस तरह से यहाँ पे values एंड नंबर फॉर्मेट यही कॉपी होंगे, बाकी जो है यहाँ पे फार्मूला यही यहाँ पे कॉपी नहीं होगा। इसके बाद इसको यहाँ से अंडू करेंगे, कंट्रोल जेड अंडू किया इसको। इसके बाद Paste Special का अगला ऑप्शन उसको देखते हैं। ये सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद कॉपी किया और कॉपी करने के बाद Paste Special यहाँ पे क्लिक करेंगे। Paste Special में ये जो अगला ऑप्शन है all merging conditional format, ये यहाँ पे बंद पड़ा हुआ है। इसको यहाँ पे एक्टिवेट करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से कैंसिल करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग यहाँ पे लगाएंगे। जैसे यहाँ पे इसको ये रेंज यहाँ पे हमने सेलेक्ट की, यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग यहाँ पे गए, इसके बाद ग्रेटर देन यहाँ पे गए, इसके बाद यहाँ पे हम भरेंगे जैसे सिक्सटी, ग्रेटर देन सिक्सटी, तो ये जो है यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग लग जाएगी कि सिक्सटी से ग्रेटर देन जितने भी हैं वो यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएं। ओके, तो ये देखो यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग यहाँ पे लगा दी। अब जब हम इसको कॉपी करेंगे तो कॉपी करने से क्या होगा, ये जो हमने यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग लगाई हुई है वो भी यहाँ पे साथ में कॉपी हो जाएगी। ये देखो, इसको देखने के लिए हम इसको यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इसको कॉपी करेंगे। तो कॉपी करने के लिए कंट्रोल सी प्रेस करेंगे कीबोर्ड से, या यहाँ से कॉपी पे क्लिक करेंगे। ये कॉपी हो गया। इसके बाद कहाँ पे इसको कॉपी करना है, यहाँ पे इसको कॉपी करना है। इसके बाद पेस्ट के मोर बटन पे जाएंगे, Paste Special पे जाएंगे। Paste Special पे जाने के बाद ये Paste Special के डायलॉग बॉक्स में ये जो यहाँ पे बंद पड़ा था all merging and conditional formatting, यहाँ पे ये एक्टिवेट हो गया है। यहाँ पे हम इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, ये जितनी भी हमारी कंडीशनल फॉर्मेटिंग यहाँ पे लगाई हुई है ये भी साथ में यहाँ पे कॉपी हो जाएगी। ये देखो यहाँ पे क्लिक करने के बाद all merging and conditional formats, इसके बाद ओके पे क्लिक किया। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जितनी भी थी ये कंडीशनल फॉर्मेटिंग ये भी यहाँ पे कॉपी होके यहाँ पे आ गया। तो इस प्रकार हम यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग की भी यहाँ पे कॉपी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने Paste Special के all using source theme option, all except borders, column width, formulas and number formats, values and number formats, all merging conditional formats के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।